आज मैंने स्मोकी प्याज की रेसिपी शेयर की हूँ तो ये रेसिपी आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए देखते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ पर मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, इसके डंडल वगैरह निकाल देना है। तो यहाँ पर ये दोनों भी डंडल निकाल दिए हैं मैंने। अब यहाँ पर इसके दो हिस्से नहीं करेंगे, इसका पहले छिलका उतार देंगे। छिलका उतारने के बाद में इसके ऐसे लेयर्स कटेंगे, ऐसे। तो इस तरह से लेयर्स कट कर देना इसके पतले से। अब यहाँ पर इसके लच्छे अलग कर देंगे। तो यहाँ पर इस तरह से ऐसे लच्छे अलग कर देना है। प्याज को मैंने गोल गोल काटा है ऐसा और लच्छे अलग कर दिए हैं। अब यहाँ पर ये प्याज हम धो लेंगे, धोकर चलने में निकाल देंगे, स्टेनर में निकाल देंगे और यहाँ पर एक बाउल में डाल देंगे। तो यहाँ पर बाउल में डाल देंगे और यहाँ पर मिर्ची पाउडर लेंगे एक चम्मच, हल्दी पाउडर लेंगे एक पिंच और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, कम ही डालना है नमक। यहाँ पर सारी चीज़ें डाल दी है। अब डाल देंगे आधा चम्मच सोप डाल दिया है, आप डालना चाहते तो डालिए वरना स्किप कीजिए। अब यहाँ पर आधा चम्मच तेल डाल दिया है, कड़ा तेल है ये, गरम तेल है ये। अब यहाँ पर आधा नींबू डाल देंगे और यहाँ पर मिक्स कर देंगे। यहाँ पर कच्चा तेल बिल्कुल नहीं डालना है। यहाँ पर हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, पर यहाँ पर सेट नहीं हो पाती, इसलिए हमने लाल मिर्ची डाली है। अब यहाँ पर इसे स्मोकीनेस देने के लिए हमने कोयला गरम किया है। कोयले को बहुत अच्छे से गर्म कर देंगे। तो यहाँ पर गर्म करने के बाद में अब यहाँ पर ये जो प्याज है ना, इसमें रख देंगे कटोरी, या फिर कोई भी कॉइल पेपर भी ले सकते हैं, उसकी भी कटोरी बना सकते हैं। यहाँ पर कोयला रख दिया है, इसमें डाल देंगे तेल, ऑयल डाल देंगे और यहाँ पर ऐसे ढक देंगे। तो यहाँ पर जो धुआं निकलता है ना प्याज में आ जाता है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारा स्मोकी प्याज यहाँ पर रेडी हो चुका है। बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। इसे आप कोई भी सब्जी के साथ में, चावल के साथ में खा सकते हैं। तो यहाँ ये प्याज ना, ये स्मोकी प्याज कोई भी सादे से सादे सब्जी के साथ में भी खाएंगे तो यूनिक बन जाता है खाना, बहुत ही टेस्टी बन जाता है। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।